आज के जो kitchen tips है बहुत ही कमाल के हैं। दूध और बिंदी का हैक तो बहुत ही मज़ेदार है, साथ ही ये रिमोट वाला तो बहुत ही ज़्यादा है, इसे देखना तो बनता ही है। और घर में हम कपड़ों को कैसे सही करके रखें ये तो जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इन सब चीज़ों को जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा और लाइक करना होगा, शेयर भी करना होगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही उसका bell icon ज़रूर दबाएँ ताकि जो भी मैं रेसिपी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो सबसे पहले इस तरीके के जूस का पैकेट के होते हैं जो हम जूस खरीद के ले आते हैं, इसके जूस पी लेते हैं, फिर इस पैकेट को हम फेंक देते हैं खाली होने के बाद। तो आपको बहुत ही अच्छा यूज़ बता रही हूँ कि इसे कैसे आप काम में लें। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए आप और इसमें भर लेना है पानी। पानी हमें पूरा अच्छे से भर लेना, आधा नहीं भरना है। हमें इसमें पानी भर लेना है और इसके ढक्कन को कर देना है सील और यहाँ पे ढक्कन अच्छे से बंद कर देना है। ढक्कन बंद करने के बाद इसे लेके चलते हैं हम फ्रिज की तरफ। फ्रीजर में रख देना है इसे हमें दो से तीन घंटे के लिए, ताकि अच्छी तरीके से ये ठंडा हो जाए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे कैसे यूज़ करें वो मैं आपको बता रही हूँ। जब ठंडा हो जाए तो कहीं भी आपको पेन हो, जहाँ आपको सेक करनी हो ठंडी चीज़ें से, तो आप इस तरीके से इसे ठंडी जगह पे सेक कर सकते हैं। आपको गर्म से करना है तो इसमें गर्म पानी डाल के भी सेक कर सकते हैं। तो बहुत ही यूज़फुल है ये पाउच, हमेशा काम आता है, तो आप इसे फेंके नहीं, क्लीन करके इसे रख ले। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा झाड़ू को लेकर। जब हम कभी झाड़ू खरीद के लेके आते हैं तो आप देखे होंगे एक इस तरीके का कांटा लगा होता है। तो जब भी हम झाड़ू को पकड़ते हैं ना तो हाथ में वो चुभता है। कुछ इस तरीके से देखिए, जहाँ हम झाड़ू पकड़ने वाला, जहाँ हम हाथ रखते झाड़ू लगाने के लिए, जैसे हम झाड़ू को उठाते हैं हाथ में एक चुभता है, कांटा सा निकला रहता है, तो वो हाथ में लगे तो उससे हमें कैसे बचना है उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ। आपको क्या करना है, टेप ले लेना है। तो थोड़ी चौड़ी वाली टेप लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अगर पतली वाली है तो आपको थोड़ा डबल करके लेनी होगी। और इस तरीके से टेप को कट कर लेना है और जहाँ कांटा लगे हुआ है ना वहाँ पे आपको रोल कर लेना है टेप से। अगर पतली वाली टेप है तो आप दो दो बार इसे घुमा लीजिए ताकि हाथों में लगे नहीं। तो इस तरीके से हमें घुमा लेना है। अब इससे क्या होगा, ये हाथों में आपके लगेगी नहीं, तो आप इस तरीके से आपके हाथ कटेंगे नहीं और जब भी आप झाड़ू उठाएंगे तो आपको हाथ कटने का डर नहीं रहेगा। बहुत छोटा सा है, बहुत काम का है, प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा बिंदी को लेकर। गर्मियों के दिन में कभी-कभी क्या होता है, जब हम बिंदी लगाते हैं ना तो उसमें तो माथे पर खुजली होने लगती है, रैशेस होने लगते हैं, जलन सी होने लगती है। तो उसके लिए आप क्या करें, जलन ना हो गर्मियों के दिन में, तो गर्मी के दिन में कभी अगर बिंदी लगाते हैं रैशेस हो जाते हैं, जलन सी होने लगती है, तो आपको क्या करना है, लेना है दूध की मलाई। जो हमारे घर में दूध आती है ना उसके ऊपर की मलाई लेनी है और मलाई को थोड़ा सा आप ठंडा कर ले और उसके बाद जहाँ आपको, जहाँ आप बिंदी लगाते हैं माथे के ऊपर, आप वहाँ पर इसे लगा लें और लगाने के बाद पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ दें। और इसके बाद आपको क्या करना है, सॉफ्ट कपड़ा या टिश्यू पेपर से इसे क्लीन कर लेना है। और कैसे क्लीन करना है, आपको हल्के हाथों से इसे पोंछ लेना है, रगड़ना नहीं है, हल्के हाथों से पोंछना है, एकदम सॉफ्ट हाथों से इस तरीके से आपको पोंछ लेना है। और इसके बाद आप बिंदी लगा लीजिए, इसे धोना नहीं है, इसके ऊपर बिंदी लगा लीजिए। इससे क्या होगा, जो आपकी जलन होगी ना, इसके जो ग्लू लगे होते हैं उससे जलन होती है, वो आपके जगह को जहाँ आप बिंदी लगाते हैं इफ़ेक्ट करता है। जब हम इस तरीके से मलाई लगा लेंगे ना तो उस जगह पे खुजली रैसेस नहीं होगा। चलिए, ये हैक था कि खुजली जलन हो माथे के ऊपर बिंदी लगाने से तो कैसे ठीक करें। और दूसरा है हमारा बिंदी से रिलेटेड ही कि क्या होता है ना, बिंदी जिस जगह पे लगाते हैं ना उस पर दाग हो जाती है, एक हल्की सी सफ़ेद कलर की दाग हो जाती है। तो उस दाग को कैसे हटाए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, लेना है दूध, और दूध आपको कच्चा लेना है, पका हुआ दूध नहीं लेना है, कच्चा दूध लेना है और थोड़ा सा ही लेना है, ज़्यादा नहीं। और इसमें हमें एक चीज़ और मिलानी है, वो क्या है, वो है हल्दी। हल्दी हमारे घरों में होता है, सभी के घरों में होता है, और चुटकी भर लेनी है और कच्चा दूध में इसे मिक्स कर लेना है। और जिस जगह पे आपके दाग हैं बिंदी के, उस जगह पे लगाना, और इसे एक बार में ठीक नहीं होगा, आपको रेगुलर इसे करना होगा। देखेंगे कुछ ही दिनों में जो बिंदी के दाग होते हैं ना वो हट जाएंगे। तो इस तरीके से आप थोड़ी देर से लगा के छोड़ दें और सूखने के बाद गीला कपड़ा से पोंछ ले, ज़्यादा दबा के ना पोंछे, हल्के हाथों से पोंछे। और उसके बाद देखेंगे कुछ ही दिनों में आप जो बिंदी का दाग था वो हटने लगेगा। और अगर ज़्यादा पुराना दाग है तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन इससे क्लीन हो जाएगा। तो बहुत छोटा सा ये हैक था, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट है हमारा ब्लाउज़ को लेकर। देखिए ब्लाउज़ हम अच्छे अच्छे सिलाई कराते हैं और रखते भी अच्छे से, तो पट क्या होता है ना, कभी-कभी इस जो हुक होता है इसकी जगह पे ना जंग से लग जाता है, तो फिर वो जगह ख़राब हो जाता है, कपड़ा भी हमारा ख़राब हो जाता है और जो इसके हुक है वो भी ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जहाँ हुक लगा है ना वहाँ पे आपको लेना है नेल पॉलिश, और आप यहाँ पे नेल पॉलिश कोई सा भी ले सकते हैं, ट्रांसपेरेंट कलर वाले जो भी आपके पास है आप ले लीजिए। मेरे पास ट्रांसपेरेंट वाला है तो मैं वो ले रही हूँ, कलर वाला भी है, अगर आपके पास ट्रांसपेरेंट नहीं है तो आप कलर वाला भी ले सकते हैं। तो इसे हमें क्या करना, हुक के ऊपर लगा देना है और अच्छे से लगाना है, हुक को कवर कर देना कुछ इस तरीके से। और नीचे वाले जहाँ उसकी सिलाई होती है ना वहाँ पे तो आप थोड़ा ज़्यादा ही लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से हमें जहाँ हुक है वहाँ पर आपको अच्छी तरीके से कवर कर देना है। इससे क्या होगा, जब हम नेल पॉलिश लगा के इसे छोड़ देंगे सूख जाएगा, फिर आप इसको ये एक तरफ से कोट हो गया, कवर हो गया, इसमें जंग लगने का डर बिल्कुल भी नहीं रहेगा और आपका ब्लाउज जो है ख़राब भी नहीं होगा। तो इसे थोड़ा सा सूखने दे, सूखने के बाद ही इसे अच्छे से फोल्ड करके आप रख लीजिए। इससे पहले भी मैंने हैक शेयर किया था कि ब्लाउज के हुक में अगर जंग लग जाए तो उसे कैसे रखें, तो मैंने शेयर किया वीडियो, आप देख सकते हैं। ये मेरा दूसरा वाला हैक था कि ब्लाउज का हैक बहुत छोटा सा था लेकिन बहुत काम का था। जो हाउस वाइफ है ना उनके लिए तो बहुत ही काम का था, तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, आगे शेयर भी करिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा रिमोट को लेकर। देखिए रिमोट को ना हम जिस हाथ हमारा हाथ जैसा भी हो, कितना भी गंदा हो, खाना बना रहे हो, खाना खा रहे हो, तो हम क्या करते हैं ना, उसी हाथ से रिमोट को छू लेते हैं। फिर वो रिमोट तो गंदा हो जाता है बट दिखता नहीं है, उसमें जो नंबर्स लिखे होते हैं ना उनके साइड साइड में ना गंदगी लगी रहती है, तो उसको कैसे क्लीन करें। उसे क्लीन करने के लिए आपको लेना है आटा, और जो गुंदा हुआ आटा होता है ना बस थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और इसके ऊपर तेल घी कुछ मत लगाइएगा, बस आटा गुंदा हुआ ले लीजिए और इसे इस तरीके से रिमोट के ऊपर रब कर दीजिए। इस तरीके से बस रोल कर देना है। देखेंगे इसकी जितनी सारी गंदगी है ना सारी निकल जाएगी। इसके जो छोटे छोटे पार्ट्स में गंदगी अटकी होती है ना, इस तरीके से आटे से आप क्लीन कीजिएगा, अच्छे से क्लीन हो जाएगी। नहीं कोई क्लीनर की ज़रूरत पड़ेगी, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अंदर जो बैटरी है वहाँ पर भी आप आसानी से इसे डाल दीजिए और आराम से निकल जाए। जब आप क्लीन करेंगे तो जब हाथ में आटा चिपके तो आप तेल ना लगाएं, तेल लगाने से और ज़्यादा डस्ट इसके ऊपर चिपक जाएंगे। तो ये था आज का मेरा kitchen tips. आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करें, कमेंट करें। Bye bye, thank you.